परम सत्कार योग प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, आज दासी आप जी के चरणों में सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज के विचार रखने जा रही है, जो सतगुरु माता जी ने 14 दिसंबर 2018 को सूरतगढ़ राजस्थान में आयोजित सत्संग समारोह में उपस्थित विशाल जनसमूह को संबोधित करते हुए किए थे। सतगुरु माता जी ने समझाया, जिस तरह पुरातन संतों ने भी जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए यही बताया है कि ये जो मानव शरीर है वो बाकी सब योनियों से ऊंचा इसलिए माना जा रहा है क्योंकि इसी शरीर में रहकर हम निरंकार की प्राप्ति कर सकते हैं। बाकी योनियों में तो निद्रा, भोजन, भोग, भय ये सब होता है, तो ऐसा क्या अलग है इस मानव शरीर में? वो यही बात है कि हम इसी मानव शरीर में रहते हुए अपना लोक सुखी कर सकते हैं और परलोक भी सुहेला कर सकते हैं। जिस तरह हम बचपन से ही सुनते आए हैं कि हीरे जैसा ये जो हमें कीमती जीवन मिला है उसको हम कोडी के मोल व्यर्थ गंवा देते हैं। अगर हम अपनी आत्मा को, जो इस परमात्मा की अंशी है, उसकी जानकारी ना दिला पाए, उसको ना अपना पाए, तो ये पूरा जीवन ही व्यर्थ है। उदाहरण के तौर पर एक राजा की कहानी जो बचपन में सुनी थी कि उसने अपनी प्रजा में सभी को एक एक चांदी का सिक्का दिया और कहा कि इससे आप सबको ऐसा कुछ करना है कि इसकी संभाल हो जाए, क्योंकि ये बहुत ही कीमती है। अगले महीने राजा ने जब सबसे पूछा कि आपने उस सिक्के का क्या किया, वो जो इतनी कीमती चीज दी गई थी कि वो बढ़े, तो किसी ने कहा कि हमने उसको व्यापार में लगाकर और बढ़ा दिया है और उस पर एक सिक्के की कीमत अब बहुत सारे सिक्कों में आकर मिल गई है। किसी ने अपनी कोई और कहानी बताई, किसी ने कुछ और बताया। उनमें से एक व्यक्ति कहता है कि मैंने तो जो आपने सिक्का दिया था उसको ज़मीन में गाड़ दिया है, अब वो सिक्का कहीं जाएगा नहीं, वो एक ही स्थान पर टिक गया है। इस तरह मैंने उस सिक्के की संभाल कर ली है। तो राजा उसको समझाता है कि ये सिक्का इतना अनमोल है और इसकी कीमत मिट्टी में गाड़ने में नहीं बल्कि इसमें और इजाफा करने के लिए है। इसको इस तरह काम पर लगाओ, ना कि इतनी कीमती चीज का मोल घटा दो। इस उदाहरण से हम सीख प्राप्त करते हैं कि हम इस ज्ञान को तो प्राप्त कर चुके हैं, पर क्या हम इसका सही मोल अपनी जिंदगी में डाल पा रहे हैं, डाल पा रहे हैं। यहाँ ध्यान देना होगा कि क्या हम उसे उस एक रोशन मीनार लाइट हाउस की तरह खुद रोशन हुए हैं जो औरों को देखने में सहायक हो या उन्हें रास्ता दिखाए, या उस तरह के जो वैल्यूज हैं वो हमारे अंदर आ चुके हैं। संत जन हमेशा जब हम सत्संग में आते हैं तो अपना आईना देखते हैं, देखने आते हैं। हम कह देते हैं कि हमारी आँख सब कुछ देख रही है, पर अपना स्वयं का चेहरा हमारी अपनी आँख नहीं देख सकती। इसलिए हमें एक आईने की जरूरत पड़ती है, ताकि अगर आँख में कोई बाल या कोई चीज पड़ गई है तो उसे निकालने के लिए वो आईना ही हमारी हेल्प कर सकता है, वही हमको हमारी खामी दिखा सकता है। उसी तरह जहाँ ये सत्संग की तो महत्ता है ही, हमें सेवा सिमरन को भी अपने जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा उतारना है। साथ में हमें अपने आप का विश्लेषण भी करना है कि संतों भक्तों की जो अवस्था कही जाती है तो हम उसमें अपने आप को देखें कि युगों युगों से संतों के जो गुण बताए गए हैं क्या वो सब हम में हैं, या अभी भी डेली सत्संग करके भी हम अपनी उन खामियों को दूर नहीं कर पा रहे हैं। निरंकार से पल पल यही अरदास करें कि अगर हम प्रतिदिन भी संगत जा रहे हैं तो भी कभी उसका अभिमान ना करें। यही माने कि जिस तरह रेत के ढेर में से रेत का एक कण उठा लें तो हमारे रोज के सत्संग सेवा सिमरन का भी उतना ही मूल्य है इतने बड़े रेगिस्तान में। निरंकार हम सभी पर कृपा करे कि हम अपनी जागृति से अपने आप को हर पल निरंकार के सहारे, निरंकार के एहसास में अपना दिन बिताएं। उसी तरह अपने निजी जीवन में भी हमसे जिस जिससे भी बातचीत हो, स्कूल की उम्र से या घर बैठे पड़ोसियों से या कामकाज के क्षेत्र में जिस से जिस जिससे भी हम बात कर पाएं, हमारे कर्म ही ऐसे हों और हम अपने आप को ऐसा बनाएं कि अपने आप ही सब हमसे पूछें कि आप कौन सी सत्संग में जाते हो, वह भी आपके साथ संगत आने के लिए तैयार हों। जो अभी निरंकार के ज्ञान से वंचित हैं, जिन्हें अभी इस परम पिता परमात्मा का ज्ञान नहीं है, वो भी जल्द से जल्द इस पावन ज्ञान को पाकर अपने जीवन मरण के चक्कर को खत्म कर पाएं। गुरु माता जी ने अपने विचारों द्वारा हमें इतना सुंदर समझाया है, इतनी अच्छी शिक्षा दी है कि जो भी हम सत्संग में सुनते हैं उन्हें हम कर्म रूप में ढालें। हम खुद उन बातों से प्रेरित होकर फिर दूसरों को भी अपने मिशन के साथ अपने कर्मों द्वारा जोड़ने की कोशिश करें। कहते हैं कर्म जिसका बोलता है सच्चा वो प्रचारक है, जो स्वयं को ही सुधारे सच्चा वो सुधारक है। कर्म जिसके कर्मों के द्वारा पता लग जाता है दूसरे को कि ये सही मायनों में सत्संगी है, इसने अपने गुरु की बात को माना है, तो उसके ऊपर दूसरे इंसान के ऊपर जब इम्प्रेशन पड़ता है तो वो खुद ब खुद जुड़ता चला जाता है। तो ये हमारे मिशन का प्रचार होता चला जाता है। सतगुरु ऐसी बनूं मैं निरंकारी, जाने कर्मों से दुनिया सारी। इस गीत की लाइनों में भी, इस गीत के भजन में भी, ये भजन नहीं, ये ब्रह्म विचार है। इस ब्रह्म विचार द्वारा हमें समझाया गया है कि सतगुरु सच्चे पातशाह मैं ऐसे निरंकारी बनूं कि मुझे मुख से कहना ही ना पड़े, मेरे कर्मों द्वारा ही दूसरा इंसान जान जाए कि ये सही मायनों में निरंकारी है। ज्ञान लेकर जिसने ज्ञान का ना उपयोग किया, व्यर्थ है सब कुछ, ज्ञानी जैसा जीवन जो ना जिया। sampuran hardev vani के इस शब्द द्वारा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज भी हमें यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ज्ञान लेकर अगर हमने ज्ञान का उपयोग ही नहीं किया, उस पर चले ही नहीं, तो कोई भी फायदा होने वाला नहीं है। फिर हम अपना समय इसी तरह खराब ही कर रहे हैं, हीरे जैसा जन्म जो है वो कोडियों के भाव गंवा रहे हैं। तो यहाँ पर सच्चे पातशाह समझा रहे हैं कि ऊपर ऊपर तैरने वाला हासिल क्या कर पाएगा, गहराई में जाने वाला मोती चुनकर लाएगा। मुक्ति का हकदार वही है ज्ञान को जो जन जीता है, कहे हरदेव विष को तजकर नाम का अमृत पीता है। यहाँ पर भी यही समझाया गया है कि ज्ञान लेकर ऊपर ऊपर तैरने का मतलब है कि बातें ही करने से बात बनने वाली नहीं है, जब तक उन बातों के संग कर्म नहीं होगा। जब बातों के संग कर्म होगा तो मुक्ति भी उसी की होनी उसी की होनी उसी की जरूर होगी। जो मुक्ति का हकदार वही होगा जो ज्ञान के अनुसार कर्म करता चला जाएगा। ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने। जब ज्ञान के अनुसार कर्म हो जाते हैं तो जीवन की भी सुंदरता हो जाती है और मुक्ति का हकदार भी वही होता है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज कह रहे हैं कि जो विष को तजकर नाम का अमृत पीता है उसकी मुक्ति होनी संभव है। विष का मतलब है कि हमने दूसरों के प्रति मन में वैर, ईर्ष्या, द्वेष की भावना नहीं रखनी, नफरत नहीं करनी, किसी को कड़वा नहीं बोलना, किसी का दिल नहीं दुखाना। जब हम ये विष जैसी बातों को त्याग देंगे और अमृत जैसी बातों का पान करेंगे, जैसे नम्रता, विशालता, सहनशीलता, मीठी वाणी, दूसरों के दुख दर्द में काम आना, जब हम ये अमृत जैसी बातें अपने जीवन में कर्म रूप में ढालेंगे तभी हम सही मायनों में इस ज्ञान पर चल रहे होंगे। सतगुरु माता जी के चरणों में यही अरदास करते हैं, सच्चे पातशाह जिस तरह भी आप जी, जिस तरह भी हमें, जिस संत के द्वारा भी हमें समझाने की आप जी कोशिश कर रहे हो, हम उनकी बातों को आप जी का रूप समझकर अपने जीवन में कर्म रूप में ढालते रहें, हम अपना सुधार करते रहें। जहाँ से भी हमें अच्छी बातें सीखने को मिलें हम उन बातों को अपने जीवन में ग्रहण करते चले जाएं और मुक्ति के हकदार बनते चले जाएं। दासी से विचार करते हुए बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी के चरणों में दासी क्षमा प्रार्थी है। आगे के लिए सद्बुद्धि देना, सद्विचार देना, सद्मार्ग देना, औखी घड़ी न देखन दे, अपना बिरज संभाले, हाथ दे राखे, श्वास श्वास प्रतिपाले। हे सच्चे बादशाह, किसी को भी कोई मुश्किल की घड़ी न दिखाना, अपना मेहर भरा हाथ, मेहर भरी नजर सभी के ऊपर बनाए रखना। सबदा भला करो करतार, मेरी मांग है दातार। हे सच्चे बादशाह, सभी का भला करना हमारी यही मांग है। सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना, तन से मन से धन से सभी को सारे सुख देना और अपने चरणों के साथ लगा कर रखना। सेवा सिमरन सत्संग का दान सभी की झोली में डालना। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.